आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES का यूट्यूब चैनल पर। और आज थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, जो भी Tax आपने D R C zero three से PAY किया है वो आपको रिफंड मिल सकता है। सर कैसे मिल सकता है, ये बात कौन कह रहा है? भाई अगर हम जजमेंट पढ़ रहे हैं आस्था एंटरप्राइजेस की, आस्था एंटरप्राइजेस की जो जजमेंट है पटना हाई कोर्ट की, अगर हम उसे डीपली पढ़ें तो आपको उसमें से ये चीज़ निकलकर आज मैं बताऊंगा। अगर ये जजमेंट आपने अभी तक नहीं पढ़ी है तो आप इसे हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं, आप इसे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ले सकते हैं, या हमारी टीम को व्हाट्सएप कर कर या हमारी टीम को व्हाट्सएप कर कर व्हाट्सएप से ले सकते हैं। सर क्या कहती है जजमेंट? वैसे तो ये जजमेंट असेसी के अगेंस्ट थी, लेकिन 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 जैसे कहते हैं ना कि जो खराब घड़ी होती है वो भी दिन में दो बार सही समय दिखाती है, इसी तरीके से इस जजमेंट में एक बहुत अच्छी बात कही गई। तो चलो हम पहले उस अच्छी बात को ही समझ ले कि वो अच्छी बात क्या थी। मुद्दा ये था मुद्दा ये था कि भाई मैंने कोई गुड्स परचेज करे, ठीक है ना, मान लो एक लाख रुपए प्लस में GST के, और मैंने जब वो गुड्स परचेज करके लाया तो मैंने सप्लायर को पूरे एक लाख अट्ठारह हजार रुपये दे दिए, लेकिन जो मेरा सप्लायर था वो बदमाश निकला, उसने गवर्नमेंट को Tax PAY नहीं किया। अब जब गवर्नमेंट को उसने Tax PAY नहीं किया तो डिपार्टमेंट ने मुझे नोटिस भेज दिया रिसिपेंट को कि भाई साहब आप ऐसा करो, ये I T C reverse करो। अब यहाँ पर कुछ हाई कोर्ट्स ने हमारे फेवर में डिसीजन दिया था कि भाई जब मैंने सेक्शन सोलह की सारी कंडीशन सेटिस्फाई कर दी तो भाई मुझे I T C क्यों ना मिले। लेकिन आस्था एंटरप्राइजेज में पटना हाई कोर्ट ने कहा नहीं भाई साहब, नहीं भाई साहब, हम डी वाई बेथल वाली जजमेंट को नहीं मानते, हम तो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को मानेंगे, ठीक है ना, हम I T C आपको नहीं देंगे। और साथ में ये इंस्ट्रक्शन दिया कि भाई रिसीवर, तुमने जो ये I T C लिया है ये आप रिवर्स कर दो, और बाद में और बाद में अगर डिपार्टमेंट रिकवरी कर लेता है, अगर बाद में डिपार्टमेंट रिकवरी कर लेता है सेलर से, तो तुम उसका रिफंड ले सकते हो। सर ये बात कहाँ लिखी है जरा देखो, अगर इसका पॉइंट नंबर तेरह आप पढ़ोगे तो पॉइंट नंबर तेरह में ये वाली चीज लिखी है इस जजमेंट के। क्या लिखा हुआ है? The further contention raised by the assessee is also one of the state having provided measure to recover the collected tax. कि भाई यहां पर यहां पर रिसिपेंट कह रहा है कि भाई आपके पास पूरी मशीनरी है कि अगर सप्लायर ने डिफॉल्ट कर दिया तो आप उससे रिकवरी कर लो, उसका घर बेच दो, उसका बैंक अटैच कर दो, कुछ भी करके आप उससे रिकवरी करो।
ठीक है। अब अगर डिपार्टमेंट रिकवरी कर लेता है, अगर आप डिपार्टमेंट रिकवरी कर लेता है तो यहाँ पर इस जजमेंट में यह लिखा हुआ है कि अगर डिपार्टमेंट रिकवरी कर लेता है तो purchasing dealer purchasing dealer who paid the tax to its supplier could possibly seek for refund. तो यहाँ पर जो परचेजिंग डीलर है वो रिफंड के लिए जा सकता है। तो अब इस सिचुएशन को ऐसे समझना कि भाई आपको जो नोटिस आ रहे हैं और उसमें नोटिस में यह लिखा हुआ है कि तुम्हारे सप्लायर ने टैक्स जमा नहीं करा, तो इसलिए हम तुमसे कह रहे हैं कि तुम I T C reverse कर दो। तो जब आप ये I T C reverse कर रहे हो या कर चुके हो D R C zero three से, तो अब आप क्या करो, जो सप्लायर जो सप्लायर डिफॉल्ट कर गया उसके डिपार्टमेंट में जाओ। भाई देखो, एक आदमी लगाना तो तुम्हें पड़ेगा कि उसके डिपार्टमेंट में जाओ। जैसे मैं अभी दिल्ली के जी एस टी डिपार्टमेंट में गया तो मेरे पे समय था, तो मैं रिसीवर के, जिसका मैं केस फाइट कर रहा हूँ, उसके तो वार्ड में गया ही गया कि भाई आपने डिमांड निकाली है, ठीक है, मैं इसे रिवर्स कर देता हूँ चलो, लेकिन मैं साथ के साथ जो सप्लायर था वो भी दिल्ली का था, मैं उसके डिपार्टमेंट में भी चला गया, वार्ड में भी, और मैंने वहां पर जाकर क्वेश्चन पूछ लिया, वहां पर जाकर क्वेश्चन पूछ लिया कि भाई आप ये बताओ, ये आपकी फाइल है, आपके यहाँ पर सप्लायर है, इससे रिकवरी क्या हुई? वो पूछ रहे हैं जी आप हमसे ये क्यों पूछ रहे हो कि रिकवरी क्यों हुई? मैंने उन्हें कहा जी आस्था एंटरप्राइजेज का केस है, उसमें लिखा हुआ है कि अगर सप्लायर से कुछ भी रिकवरी हो जाती है तो रिसीवर फिर उसका रिफंड ले लेगा। तो यहां पर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि जो मैंने डिपार्टमेंट से अपने सप्लायर के बारे में जानकारी मांगी वो गलत है या सही है। क्या डिपार्टमेंट को सप्लायर से रिकवरी करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी? या डिपार्टमेंट ये तो बताएगा कि उसने रिकवरी क्यों नहीं करी? अगर सप्लायर का रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया, बैक डेट से कर दिया, करंट डेट से कर दिया, तो सेक्शन उनतीस ये कहता है, सेक्शन उनतीस थ्री ये कहता है कि भाई अगर आपकी कोई भी लाइबिलिटी हम बाद में भी मांग सकते हैं। तो यहां पर आपको शांत नहीं बैठना है। अगर आपके केस में आपका I T C reverse करवा दिया है D R C zero three से, तो आप अपने सप्लायर वाले के पीछे लग जाओ डिपार्टमेंट में। और क्योंकि देखो ऐसा भी हो सकता है कि यहां पर लेट सपोज करो सप्लायर ने अपनी G S T R one में बिल डाल दिए थे एक करोड़ के, उस पर अट्ठारह लाख का जी एस टी था और उसने अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल करा लिया।
और अब डिपार्टमेंट इसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रहा। हो सकता है इसकी कोई डिपार्टमेंट में जान पहचान हो या किसी तरीके से सेटलमेंट हो गई हो। तो भाई साहब अगर ये सेटलमेंट हो गई तो रिसीवर क्यों मरेगा? जब आस्था इंटरप्राइजेज ने बात लिखी कि रिसीवर तुम्हें D R C zero three से I T C reverse करना पड़ेगा और जो भी सप्लायर से बाद में रिकवरी होगी तो आप रिफंड ले लोगे, तो भाई मुझे कौन बताएगा रिकवरी कितनी है? मेरे को या तो मेरा वार्ड वाला ऑफिसर बताए या सप्लायर वाला बताए, दोनों में से एक तो बताए भाई साहब कि भाई रिकवरी कितनी हुई है। आप समझे मेरी बात को? अगर मेरी बात गलत है तो मुझे लिखकर बताओ, क्योंकि ये सारी चीजें हम अपने कोर्स में बताते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारा कोर्स डाउनलोड नहीं करा है तो हमारा ऐप डाउनलोड कर लो और उसके बाद उसमें Free Course एंजॉय करो, अच्छा लगता है तो पेड कोर्स भी ले लो। और इस संडे को हमारे दो सेशन है, एक gst नोटिस पर और उनके रिप्लाई पर, और साथ में रिसेंट अपडेट जो हमारी gst में उस पर, ठीक है ना। तो अगर आप ये ज्वाइन करना चाहते हैं, आपने अभी तक ज्वाइन नहीं करा है, तो हमारी टीम से संपर्क करके इन्हें ज्वाइन कर लेना। और एक बार आस्था एंटरप्राइजेज के ये वाला जो पॉइंट है जो मैंने अभी आपको बताया है कि भाई यहाँ पर आपके फेवर में है या नहीं है, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। मेरे हिसाब से ये वाला पॉइंट बहुत अच्छा है कि यहाँ पर हम रिफंड ले सकते हैं। तो आप क्या करो, जो आपका सप्लायर है अगर आपकी ज्यूरिडिक्शन में है, ठीक है ना, या किसी और ज्यूरिडिक्शन में, उन्हें चिट्ठी लिख लिख कर परेशान कर दो, पूछ लो रिकवरी क्या हुई, रिकवरी के लिए तुमने कौन से मोड अप्लाई करे, क्या आपने सेक्शन उन्यासी में रिकवरी करी क्या, क्या आपने उसकी प्रॉपर्टी को जब्त करा क्या, क्या बैंक अकाउंट को सीज करा क्या। अरे अगर तुमने कुछ नहीं करा, सेटलमेंट कर लिया किसी तरीके से, तो रिसिपेंट क्यों फंसेगा भाई? आप मेरी बात को समझ रहे हो? अगर मेरी बात अगर अच्छी लग रही है तो इस वीडियो को लाइक करना, इस वीडियो को शेयर करना, और अगर इससे आपका कुछ भला हो जाता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि इस जजमेंट का ये एनालिसिस आपको कैसा लगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। इतना बड़ा सब्सक्राइबर बेस बनाने के लिए एक लाख बानवे हजार आप लोगों का धन्यवाद। फटाफट से दो लाख वाले क्लब में ला दो। अगर वीडियो देख रहे हो, चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो तो गलत बात है, काली माई सपने में आ सकती है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो। धन्यवाद।